हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल Pustak gyan में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास एट के हिंदी का 16 चैप्टर Paani ki kahani का आज हम लोग एक शॉर्ट समरी देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर में साइंस के संबंधित विषय को बहुत ही अच्छी तरीका से प्रस्तुत किया गया है। इसमें पानी की अलग-अलग जो अवस्थाएँ होती है उसके बारे में बताया गया है। इसमें पानी के निर्माण तथा उसके अस्तित्व बचाए रखने की जो जानकारी है उसे भी दी गई है। इसके अलावा ओस की एक बूंद अनेक अवस्थाओं से गुजरकर, जैसे कि वायु, वाद-, बादल, समुद्र, ज्वालामुखी, फिर नदी और नल के पानी से होते हुए पेड़ की पत्ते तक की उसका जो यात्रा है उसके बारे में बताया गया है। तो चलिए अब हम लोग इसको शुरू करते हैं, इसके समरी को देखते हैं। लेखक अपने पथ पर बढ़ता जा रहा था, तभी बेर की झाड़ी के नीचे पहुंचते ही उसके हाथ पर ओस की जो बूंदें हैं वो आ गिरती है। बूंद उसकी कलाई से सरक कर हथेली पर आ जाती है। अचानक बूंद के दो कण हो जाते हैं। वे दोनों हिल हिल कर कुछ अलग तरह का ही धुन उत्पन्न कर रहे थे। लेखक ने भी महसूस किया कि कहीं से सुनी सुनो की आवाज आ रही है। लेखक ने ध्यान से सुना तो पाया कि यह आवाज उन्हीं कणों से आ रही है। अब लेखक उस सुनी सुनो की आवाज को अनसुनी नहीं कर सकता है। उसने कहा कि कहो, तुम क्या कहना चाहते हो। यह सुनते ही बूंद ने खुशी से कहा, मैं ओस हूं, जिसे लोग जल और पानी भी कहते हैं, तथा मैं बेर के पेड़ से आई हूं। लेखक ने जिज्ञासावश पूछ लिया कि क्या पेड़ में फवारे लगे हैं जहां से तुम निकली हो। लेखक के अविश्वास से दुखी बूंद ने लेखक को अब अपनी जो कहानी है उसे बताना शुरू किया। बूंद ने कहा, जब वो जमीन में इधर-उधर घूम रही थी तभी पेड़ की बहुत सारे जड़ों ने उसे अपनी ओर खींच लिया। कुछ बूंदों को वे खा जाते हैं और कुछ को घृणापूर्वक वे बाहर फेंक देते हैं। वह यानी कि इसमें बूंद के बारे में वह शब्द का यूज किया गया है। बूंद अपने अंदर खनिज पदार्थों को लिए घूम रही थी, तभी जो जड़ है वो उस जमीन से उसे अपनी ओर खींच लेता है। उसे कुछ आगे की ओर खींच रहे थे तो कुछ पीछे से आगे बढ़ने के लिए धक्का दे रहे थे।
तीन दिन तक ये भाग दौड़ के बाद वह पत्तों से होकर निकल भागी। बाहर रात होने वाली थी। सूरज की शक्ति न मिल पाने के कारण वह उड़ न सकी। रात भर पत्तों पर पड़ी रहने के बाद लेखक को देखते ही वो उस लेखक के हाथ पर आ गिरती है। बूंद की कहानी सुनकर लेखक को बड़ा दुख हुआ। उसने बूंद को कहा कि अब वह उसके हाथ पर सुरक्षित है, उसका कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। सूरज निकलने में कुछ समय अभी बाकी था। उनकी शक्ति पाते ही बूंद जो है, जो पानी की बूंद है, वो उड़ जाती। सूरज निकलने तक का समय बिताने के लिए बूंद अलग-अलग घटनाओं से परिपूर्ण जीवन की जो कहानी है उसे सुनाने लगती है। बहुत समय पहले बूंद के जो पुरखे थे, यानी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन नामक दो गैस के रूप में सूर्यमंडल में मौजूद थे। उनके वंशज अब भी वहाँ हैं। वे सूरज का मुंह आलोकित किए हुए हैं। एक दिन की बात है कि एक प्रचंड प्रकाश पिंड सूर्य की ओर बढ़ता आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि यह प्रकाश पिंड सूर्य से टकराकर सब कुछ नष्ट कर देगा, पर वो सूर्य से बहुत ही ज़्यादा दूर से निकल गया। सूरज से लाखों गुना बड़े इस प्रकाश पिंड की शक्ति इतनी अधिक थी कि सूर्य का एक भाग टूटकर उसके पीछे चला गया। यह टूटा भाग इतनी खिंचाव शक्ति न सहन कर पाने के कारण कई और अलग-अलग भागों में टूट गया। उन्हीं में से यह जो है हमारी एक पृथ्वी का निर्माण हुआ। उसका ग्रह ठंडा होता गया। यहाँ पे बूंद का ग्रह के बारे में बात किया जा रहा है। उसका ग्रह ठंडा होता गया और अरबों वर्ष पहले हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रासायनिक प्रक्रिया यानी कि केमिकल रिएक्शन के कारण उसका जन्म हुआ। अपना प्रत्यक्ष अस्तित्व गंवाकर उन्होंने बूंद को पैदा किया। कुछ समय तक वह पृथ्वी के आसपास वाष्प रूप में मंडराती रही, यानी कि इवापोरेशन जो होता है उसी रूप में वो मंडराती रही। फिर क्या हुआ पता नहीं, पर जब उसे होश आया तो स्वयं को उसने देखा कि वो एक सॉलिड बर्फ यानी कि ठोस बर्फ में वो मौजूद थी। अब वह अपने भाप रूप के सत्रहवें भाग में बची थी। उसने देखा कि उसके चारों ओर बहुत सारे उसी के जैसे उसके जो साथी थे वो वहां पे बिखरे पड़े थे। सूरज की किरणें पड़ने से इनका जो सौंदर्य था ये और भी बिखर जाता था। लाखों वर्ष यूं ही आनंद में बीत गए। यह समय दाल में नमक के बराबर ही था।
ऐसे दीर्घ जीवों से बात करके लेखक स्वयं को बड़ा ही धन्य मान रहा था। बूंद ने बताया कि एक दिन अचानक उसके जैसे ही बर्फ बने भाई बहनों के भार के कारण नीचे वाले भाई दब गए और पानी बन गए। इससे वे सभी फिसलते चले गए। वह कई माह समुद्र में यूँ ही भटकती रही। फिर एक दिन गर्म धार के प्रभाववश वह पिघलकर पानी बन गई और समुद्र के खारे पानी में वो मिल गई। अब तक वह जान चुकी थी कि समुद्र में भी अलग-अलग प्रकार के जीव जंतुओं का साम्राज्य है। बूंद ने एक दिन समुद्र की गहराई में जाने का जो है वो निश्चय कर लिया। मार्ग में उसने अलग-अलग प्रकार के विचित्र जीव जंतु देखे, जिनमें धीरे रेंगने वाले घोंघे, जालीदार मछलियाँ, भारी भारी कछुए, मनुष्य से अधिक लंबी मछलियाँ तथा लालटेन के प्रकाश वाली जो मछली है उसे भी उसने देखा। इसके समीप जो भी अनजान जीव आता था वो खा जाती थी। समुद्र में जाते हुए और अधिक गहराई में उसने जंगल देखा, जहां छोटे ठिगने मोटे पत्ते वाले पेड़, पहाड़ियाँ और घाटियाँ भी जो है वो मौजूद थी। इनकी गुफाओं में रहने वाले अलग-अलग प्रकार के जीव बड़ा ही आलसी थे। उसे यह देखने में कई साल लग गए। इस समय वो पानी की तीन मील मोटी परत के नीचे मौजूद थी। बूंद जमीन में घुसकर अपनी जान बचाने का प्रयास करने लगी। समुद्र के जलकण भी तो अपनी जान बचाने का यही तरीका अपनाते हैं। बूंद अपने अन्य भाइयों के साथ चट्टान में घुस जाती है। कई वर्षों तक कई मील मोटी चट्टान में रहने के बाद वो अपने साथियों के साथ पृथ्वी का रहस्य जानने के लिए निकल पड़ती है। वह अपने साथियों के साथ ऐसी जगह पर पहुंचती है जहां वह भी ठोस न थी। बड़ी-बड़ी लाल पीली चट्टानें बहने के लिए उतावली थी। उतावली तथा खुशी में डूबी जो बूंद थी वह अचानक ऐसी जगह पहुंची जहां का जो टेम्परेचर है यानी कि तापमान है वो बड़ा ही अधिक था। अपने जान बचाने के लिए वो दूसरे स्थान की ओर भाग निकलती है। अचानक एक बड़ा सा धक्का हुआ और वो अपने साथियों समेत बाहर फेंक दी गई। वह आकाश में उड़ जाती है। उसने पीछे मुड़कर देखा कि पृथ्वी जो है वो फट गई है। उसमें से धुआं, रेत, इसके साथ साथ पिघलती जो धातु हैं उसकी जो लपटें हैं वो निकल रही थी। वह इस शानदार दृश्य को देखने के लिए बार-बार इच्छुक थी। मनुष्य जो है इसे ज्वालामुखी के नाम से जानते हैं।
आसमान में उसे भाप का एक बड़ा सा दल मिलता है तथा उसकी सहेली आंधी भी मिलती है। आंधी उसे पीठ पर लादे इधर-उधर घुमाती थी। आसमान में स्वच्छ तरीका से वो इधर-उधर भटकती रहती है और जो ओस की बूंद है वो कहती है कि उस समय उसे बड़ा ही अच्छा महसूस हो रहा था। बहुत से भाप कण के मिलने के कारण वो भारी हो गई और बूंद बनकर पहाड़ पर कूद पड़ी। अन्य साथियों के साथ मैली कुचैली होकर बहने में उसे बड़ा ही आनंद आ रहा था। वह अब अपने साथियों के साथ एक चट्टान पर गिरती है, जिससे जो चट्टान है वो टूटकर खंड-खंड हो जाता है। उसकी इच्छा अब समतल भूमि पर जाने की थी, इसलिए वह एक छोटी सी धारा में मिल जाती है। सरिता के, यानी कि सरिता मतलब नदी, सरिता के वे दिन बड़े मजे के थे। बहते बहते एक दिन वह एक नगर के पास पहुंचती है, एक शहर में पहुंचती है। नदी के तट पर एक चिमनी देखकर उसकी जो उत्साह है वो और बढ़ती है। वह उधर बढ़ती है और एक मोटे पाइप में चली जाती है और किस्मत से एक दिन वह नल के टूटे भाग से वह भाग निकलती है और पृथ्वी में समा जाती है तथा घूम फिर कर फिर वह इस बेर के पेड़ के पास आ पहुंची थी। अब तक चूंकि वो ओस की बूंद कहानी सुना रही थी लेखक को, तब तक सूरज जो है वो निकल चुका था। सूरज की शक्ति पाकर ओस की जो बूंद है वो धीरे-धीरे गायब होना शुरू हो जाती है और लेखक की आंखों से वो ओझल हो जाती है। तो दोस्तों, यह था Paani ki kahani का एक बहुत ही बेहतरीन समरी। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे हम अगले वीडियो में। तब तक आप हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद।